लैशेस आप सब कुछ कर लेते हो, आप कहते हो मैं मेकअप पूरा कर लेती हूँ, मेरे को लैशेस लगाना नहीं आता तो ऐसे नहीं कर देना। है कोई मेरे से स्मार्ट कर सकते हैं कोई मेरा मुकाबला? नहीं, तुम खुद देखो, तुम खुद देखो ना, तुम खुद देखो। है कोई मेरे से smart hey everyone welcome back to my YouTube channel I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी एकदम ठीक हूँ। तो आज मैं आपको ये वाला ये वाला मेकअप लुक करके दिखाऊँगी। ये वाला Bridal makeup अच्छा जी Bridal makeup यही होता है। इससे कोई ज़्यादा नहीं होता Bridal makeup इतना ही होता है, बस इसमें लड़की को बालू लगाई होती है और ज्वेलरी होती है। तो बस जी, अभी मैं आपको ये वाला मेकअप लुक करना सिखाती हूँ। बहुत इजी है, बहुत ही ज़्यादा इजी है, मुझे तो बहुत इजी लगता है। और अगर किसी को मुश्किल भी लगता होगा तो वो तीन चार बार अपनी शादी से पहले प्रैक्टिस कर लेना, उसको भी इजी लग जाएगा। ठीक है जी? अभी हम मेकअप स्टार्ट करते हैं। मतलब मेकअप तो मैंने कर लिया है, वीडियो मैंने बना लिया, एडिट विडिट करूँगी, वो इसके आगे मैं ऐड करूँगी। तो चलो जी, अभी हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलो जी, अभी हम मेकअप स्टार्ट करते हैं। जो सबसे पहली चीज़ है, आपको क्या करना है, अपने फेस को अच्छे से, अपनी नेक को, अपने हैंड्स को अच्छे से प्रेप करना है लोशन लगा के। ठीक है, लोशन लगा दिया। सबसे पहला स्टेप है ये कि आपको लोशन अप्लाई कर देना है। ब्राइड जो होगी उसको बैक वाली साइड भी अप्लाई करना है, क्योंकि उसको अपनी बैक को भी कवर करना है फाउंडेशन से। मतलब आपको पूरे अपनी नेक लाइन को सबको कवर करना है फाउंडेशन से, ताकि शेड इवन लगे। ठीक हो गया। साथ साथ में हम बातें करते जाएंगे, साथ साथ में हम मेकअप करते जाएंगे। अच्छा जी, उसके बाद हमने क्या करना है, प्राइमर ले लेना है। मैं यहाँ पे शुगर का प्राइमर ले रही हूँ, आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। नायका का प्राइमर भी बहुत अच्छा है। उसके बाद एक टीन टीन का प्राइमर भी बहुत अच्छा है, आप कोई भी ले सकते हो, वो सब आपकी चॉइस है। प्राइमर लेके आपने अपने फेस पे अप्लाई कर देना है। प्राइमर से क्या होता है, जो मेकअप है आपका बहुत अच्छे से बैठता है। और यहाँ पे आप क्या Bridal makeup कर रहे हो तो थोड़ा सा अगर आप अच्छे प्रोडक्ट्स पे इन्वेस्ट कर देते हो ना तो कुछ नहीं होता है। मतलब आप ले सकते हो आप शुगर का प्राइमर, क्योंकि आप पार्लर नहीं जा रहे हो, आप खुद से मेकअप कर रहे हो। जहाँ आपसे पार्लर वाले twenty thousand, fifteen thousand, thirty thousand, अब डिपेंड करता है जितना बड़ा पार्लर उतना ज़्यादा पैसा, फिफ्टी थाउजेंड, तो उतना जहाँ आपने पार्लर में इतने पैसे देने हैं, उससे अच्छा है कि आप घर पे मेकअप कर लो। ठीक है जी। उसके बाद हमें ले लेनी है फाउंडेशन। फाउंडेशन आपने ऐसे अपना बैक करना है हाथ का, और अपने ऐसे फाउंडेशन अपने फेस पे लगानी है।
तो इसको अच्छे से आपने अपने हाथ से ही ब्लेंड कर दो, अगर ब्लेंडर्स नहीं है। मैं आपको बिल्कुल एक बेसिक सी चीज़ें बता रही हूँ जो मतलब जिसके पास अगर ब्लेंडर नहीं भी है, क्योंकि आप अपना सेल्फ मेकअप कर रहे हो तो अगर आपके पास ब्लेंडर नहीं भी है तो चलता है, कुछ नहीं होता। दिया। बड़ा पाउडरी पाउडरी लग रहा है, कोई बात नहीं, कुछ नहीं होता। Bridal makeup है, थोड़ा ज़्यादा लगाना है फाउंडेशन को भी, फिर हमें अपने गले को भी अप्लाई कर देनी है फाउंडेशन। ऐसे ना डॉट डॉट करके आप अपने आगे पीछे दोनों साइड गले पे अप्लाई कर सकते हो। इसको ना ऐसे यूँ यूँ रगड़ना नहीं है, इसको ऐसे से करना है, ऐसे। अब हम क्या करेंगे, अपना आई मेकअप कर लेंगे। आई मेकअप के लिए अगर आपके पास ब्रशेज़ नहीं भी हैं गाइस तो भी मैं आपको सिखाती हूँ आई मेकअप कैसे करना है। आपको बिल्कुल ट्रांजिशन शेड लेनी है, ये वाली, ठीक है। ट्रांजिशन शेड ले लिया आपने, यहाँ पे अप्लाई कर दी, लास्ट में ऐसे अप्लाई कर दिया आपने। देखो बिल्कुल हल्की सी ट्रांजिशन शेड ली मैंने, लाइट वाली, फिर मैंने हल्की सी डार्क वाली ट्रांजिशन शेड लेनी है, ये भी इसी एरिया पे हमें अप्लाई करनी है। ब्लेंडिंग आप फिंगर से इतनी अच्छी और बढ़िया ब्लेंडिंग होती है ना, उतनी अच्छी ब्लेंडिंग किसी से नहीं होती। फिर लाइट वाली ट्रांजिशन शेड लेके इसको अच्छे से ब्लेंड कर दो। हो गया ना। अब डिफरेंस दिख रहा है आपको इस आंख में और इस आंख में। कैमरा सामने करके भी दिखा देती हूँ आपको एक बार। आप देखो इस आंख में और इस आंख में कितना ज़्यादा डिफरेंस दिख रहा है, ठीक है। ऐसे ही पकड़ के दिखाती हूँ। फिर आपको थोड़ी सी डार्क वाली ट्रांजिशन शेड लेनी है, डार्क वाली, और इस जगह पे आपकी क्रीज पे, यहाँ मेरी क्रीज बनती है, इससे थोड़ा सा ऊपर इधर इधर हमने इसको लगा के अच्छे से ब्लेंड कर देना है, क्रीज लाइन से थोड़ा सा ऊपर, क्योंकि मेरी आईज़ जो है वो हुडेड आइज़ हैं और हुडेड आइज़ में मेकअप करना थोड़ा सा ट्रिकी होता है, बहुत मुश्किल नहीं होता बट ट्रिकी होता है थोड़ा सा। ये भी एक रीज़न था कि मैं अपनी शादी के टाइम पे पार्लर नहीं गई थी, क्योंकि सबको हुडेड आइज़ पे काम करना नहीं आता है, ठीक है। ऐसे कर लिया हमने, फिर इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया।
ठीक है ना? फिर दूसरी भी हम सेम करके आते हैं। ठीक है, मैं दूसरी आईज़ भी कर ली। अब हम क्या करेंगे, अपनी आईब्रोज़ बनाएँगे। आईब्रोज़ बनाना मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो इसके लिए हमने क्या करना है, ब्राउन और हल्का सा ब्राउन और हल्का सा ब्लैक। डार्क ब्राउन होगा तो भी अच्छा है। लेके हमने ऐसे अपनी आईब्रोज़ को फिल कर देना है। पहली चीज़ है आपकी आईब्रोज़ बहुत अच्छे से पार्लर से पहले आप बनवा के आ जाना, क्योंकि आईब्रोज़ की अगर शेप अच्छी नहीं हो ना तो फिर आधी लुक वहीं ख़राब हो जाती है। तो आपको अपनी आईब्रोज़ पहले अच्छे से उनको शेप करवाना है पार्लर से। आईब्रोज़ गाइस बहुत बड़ा रोल प्ले करती है आपके मेकअप में। अभी आपको देखना लुक मेरी पूरी चेंज हो जाएगी, सिर्फ एक आईब्रो ही बनाई होगी मैंने। तो आईब्रो बनाना इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट. देख रहे हो, बस इसमें आपको जेट ब्लैक कलर नहीं लेना है, आपको अपनी आ, मतलब आईब्रोज़ के साथ मैच करके डार्क ब्राउन शेड आप चूज़ कर सकते हो। ठीक है, ये देखो एक आईब्रो बन गई है और दूसरी वाली नहीं बनी है। इसको आप फिर ऐसे इसके साथ एक बार कोम भी कर सकते हो। जब एक बार आपकी आईब्रोज पूरी फिल हो गई, फिर इससे क्या होगा, एक्स्ट्रा जो भी प्रोडक्ट होगा वो निकल जाएगा। मैं अपनी दूसरी भी आईब्रो बना के आती हूँ। ठीक है, सो ये देखो फ्रेंड्स, मैंने ना अपनी आईब्रोज़ बना दी हैं। अब आईब्रोज़ जब बनाई आपने, क्योंकि आपका Bridal makeup मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, आपने क्या करना है, एक मेकअप फिक्सर ले लेना है, कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हो। मैं यहाँ पे ले रही हूँ फेसेस कनाडा का, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हो। उसको एक बार अपने आईब्रो ब्रश पे आपने स्प्रे करके इस तरह स्पूली से अपनी आईब्रोज़ को, अब ये क्या हो जाएगा, आपकी जो आपने ये मेकअप करा है अपनी आईज़ के ऊपर, ये फिक्स हो जाएगा। ठीक है, ये ज़रूर से कर देना, क्योंकि आईब्रोज़ का मेकअप ही अगर आपका स्टे हुआ होगा ज़्यादा, मतलब आईब्रोज फिलिंग आपकी अच्छे से स्टे करेगी तो आप अच्छे लगोगे, नेचुरली आपका मेकअप अच्छा लगेगा। ये देखो इतना मैंने इसको गीला, कितनी गीली है ये, इतना मैंने इस पर मेकअप फिक्सर लगाया है। और अब हम इसको अच्छे से सूखने देंगे, फिर हम आगे प्रोसीड करते हैं।
सो, फिर हमने क्या करना है? देखो कॉन्टूर मैंने अपनी शादी में भी नहीं ख़रीदा था। मैंने ब्राउन लिपस्टिक से या फिर आप ब्राउन लिपस्टिक यूज़ कर सकते हो या फिर आपकी ना इस पैलेट में ट्रांजिशन जो ब्राउन वाली शेड होती है ना, आप इसको भी यूज़ कर सकते हो। तो कॉन्टूर की आपकी ज़रूरत नहीं है। आप ब्राउन लिपस्टिक से भी कर सकते हो, आप इससे, मैंने इस ट्रांजिशन शेड से अपनी शादी के टाइम पे किया था। तो ये जी हमने इतनी सी ट्रांजिशन शेड ले ली। हमने अपने ना, दिख रहा है? हमने नोज़ की इस जगह पे ऐसे ऐसे ऐसे। देख रहे हो? मतलब ये जो ये वाली चीज़ है, इसको छोड़ देना है। साइड से ऐसे लाइन ड्रॉ करनी है। और ऐसे और ऐसे और ऐसे ऐसे ऐसे। ठीक है? अब हमने दूसरी साइड भी ऐसे ही करना है, सेम। लाइट्स थोड़ी आगे पीछे हैं इस रूम में। ऐसे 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 ऐसे। अब इसको अच्छे से हम ब्लेंड करेंगे। हाथ से ही, हाथ से ही करना सिखा रही हूँ गाइस। इसको ऐसे ऐसे नहीं, इसको ताकि अंदर आपका प्रोडक्ट जाए। ठीक है? एकदम से मेरा नाक चेंज हो गया ना, पहले नाक से मोटा सा था और अब एकदम से पतला हो गया। ठीक है, कर लिया हमने। अब हमने क्या करना है, इस एरिया पे जो ये वाला एरिया है, अब हम लगाएँगे कंसीलर। ठीक है, तो कंसीलर हमारे कहाँ कहाँ लगता है? सबसे पहले हमने कंसीलर लगाना है नोज़ के ऊपर, स्ट्रेट लाइन। ठीक है, इसके बाद यहाँ, फिर यहाँ, फिर इधर इधर इधर, फिर इस तरह से, यहाँ पे भी इस तरह से। ठीक हो गया? देख रहे हो क्या किया है? पास आके दिखा देती हूँ। इस तरह से आप कंसीलर लगाना है अपने फेस पे। दिख गया ना किस तरह से हमने किया है? अब हम इसको ब्लेंड करेंगे, अच्छे से ब्लेंड करना है। ठीक है, अरे मेरे पास ना लाइट्स वाइट्स उतनी अच्छी नहीं है ना, इसलिए। और अगर कोई मुझे सजेस्ट करना चाहता है रिंग लाइट, मेरी रिंग लाइट टूट गई है, अच्छी सी कोई रिंग लाइट सजेस्ट कर दो, वैसे मुझे लेनी है।
तो कमेंट्स में मुझे सजेस्ट कर देना। अगर किसी को इस चीज़ के बारे में थोड़ी नॉलेज है रिंग लाइट्स एंड एवरीथिंग तो हमने इसको ब्लेंड जो यहाँ से हमने कंसीलर लगाया था, हमने इसको नीचे को ब्लेंड करना है, ठीक है? ऐसे ऐसे टैपिंग टैपिंग करनी है, ठीक है? हो गया? अब ये वाला भी हमने ऐसे ही नीचे को ब्लेंड करना है, ठीक है? ये वाला भी हमने ऐसे। ऐसे अच्छे से। ये जो मुँह बनते हैं ना मेकअप करते हुए, ये बनते ही हैं, तो क्या करूँ मैं? ये ऐसे ही बनते हैं, सबके बनते हैं, कोई अपना मेकअप खुद कर रहा होगा। इस जगह पे भी हमें थोड़ा सा कंसीलर लगाना है। अच्छे से इसको ऐसे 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 ऐसे, ऐसे, ठीक हो गया? अभी अच्छे से ब्लेंड हो। अब मेकअप में ना, चाहे आप Bridal makeup कर रहे हो, चाहे आप नॉर्मल मेकअप कर रहे हो, आपकी ब्लेंडिंग बहुत ज़बरदस्त होनी चाहिए। ब्लेंडिंग आपकी ज़बरदस्त होगी तो आपका मेकअप ज़बरदस्त होगा, ठीक है? अब हमने क्या करना है? ज़्यादातर जैसे आप ब्राइड हो तो या तो रेड पहनते हो, या फिर आप मजंटा पहनते हो, या फिर आप कोई लाइट कलर का लहंगा आजकल पहन रहे हो, ठीक है? तो जो भी आप पहन रहे हो, आप उसके अकॉर्डिंग मिक्स एंड मैच करके अपना ये वाली जो ग्लिटरी शेड्स होती हैं उसको चूज़ कर सकते हो, क्योंकि हमने बेस प्रिपेयर कर दिया है। अब मैं इसमें से सोच रही हूँ कि ये रोज़ गोल्ड शेड लूँ। मैंने अपनी शादी में भी रोज़ और कॉपर को मिक्स करके यहाँ पे ग्लिटर किया था। हम्म, तो वही मैं कर रही हूँ। सबसे इजी और सबसे अच्छी लगती है ये वाली शेड आईज पे, ठीक है? तो मैं आपको एकदम इजी वाला बता रही हूँ मेकअप करना कि उंगलियों से भी आपका मेकअप हो जाएगा। दूसरी वाली को भी कर देते हैं ऐसे ही सेम। देखा कितना इजी लोगों ने मेकअप को ना हवा बना के रखा हुआ है ऐसे ही फालतू में कि भाई मेकअप जी मेकअप बड़ी मुश्किल चीज़ है, Bridal makeup तो और मुश्किल चीज़ है। ब्राइडल में ब्राइडल ब्राइडल हो तो पार्लर जाना ही जाना है, माँ प्यो के पैसे फुकाने ही फुकाने हैं। किसी किसी के अपने होते हैं, है ना? तो मेरे तो थे नहीं अपने, मैं क्या कि भाई आप ही कर लो।
पास से दिखाती हूँ। बोलोगे थोड़ी देर के बाद आ जाती कहती है पास से दिखाती हूँ। देखो आप, मैंने ना फेस को कॉन्टूर भी नहीं किया। अभी मैं इसको थोड़ा सा और ब्लेंड करूँगी कि लाइन जो है बड़ी शार्प दिख रही है, इतनी शार्प नहीं दिखनी चाहिए, वो मैं लास्ट में करूँगी, तब तक इसको बैठने देते हैं, ठीक है ना। आप आईज़ पे कंसंट्रेट करो, आप आईज़ का देखो। आई मैंने अपर आईज़ कर लिए, लोअर आईज़ को भी थोड़ा सा हल्का सा करूँगी, वो करके दिखाती हूँ। मैं लोअर आईज़ के लिए भी वही पहले ट्रांजिशन शेड लूँगी, लाइट वाली, ये ऐसे ऐसे करके लगा दिया, इसको भी और इसको भी, ठीक जी। फिर थोड़ी डार्क वाली ट्रांजिशन शेड ली मैंने, इसको भी लगा दिया एंड इसको भी लगा दिया, ठीक हो गया। बस। और फिर ये ग्लिटर आपकी चॉइस है, अगर आपसे हैंडल होता है तो ठीक है, नहीं तो नहीं भी लोगे तो ये अजीब नहीं लगता। पर मैं थोड़ा सा लूँगी क्योंकि मैं हैंडल कर लूँगी इसको। तो थोड़ा सा मैंने इसको लाइट सा यहाँ पे ग्लिटर भी लगा दिया, दूसरी पे भी लगा दिया। अगर आपको नहीं भी लगाओगे तो भी पता नहीं लगेगा किसी को। ट्रांजिशन शेड से ही इतना अच्छा लुक आ जाता है, आप ग्लिटर नहीं भी लगाओ तो भी चलता है। ये देखो मैंने लगा दिया ग्लिटर भी, क्योंकि मैं काफ़ी देर से मेकअप कर रही हूँ, क्योंकि मैं काफ़ी पुराने टाइम से मेकअप कर रही हूँ, तो मुझे मेकअप आता है अच्छे से। आप दो तीन बार अपनी शादी से पहले प्रैक्टिस करोगे ना तो आपको, आप ज़बरदस्त मेकअप कर लोगे। अच्छा, अब जो मेन चीज़ है और जो एक ट्रिक है बहुत अच्छी, वो है लैशेज़। आप सब कुछ कर लेते हो, आप कहते हो मैं मेकअप पूरा कर लेती हूँ, मेरे को लैशेज़ लगाना नहीं आता। तो लैशेज़ के लिए ना ये कैलियस ब्रांड की लैशेज़ हैं, ये आप अमेज़ोन से ऑर्डर कर सकते हो। इस ये मैग्नेटिक लैशेज़ हैं, इसके साथ आपको आईलाइनर मिलेगा। ये आईलाइनर को आपने एक बार अपनी आईज़ पे अप्लाई कर देना है। मैं आईलाइनर अप्लाई करती हूँ पहले, फिर मैं आपको बताती हूँ। ये देखो, ये आईलाइनर आपने, आप चाहो तो आप खुद भी कर सकते हो अप्लाई, या आपको अपनी किसी फ्रेंड से करवाना है आप उससे भी करवा सकते हो, क्योंकि बहुत सारी लड़कियाँ ना उनको आईलाइनर भी नहीं लगाना आता है, तो कोई इसमें वो नहीं है। आप, आप ब्राइड हो, आपके पास एक लड़की तो होगी कोई, आपकी जो फ्रेंड होगी जो आपको लाइनर हमेशा लगाती होगी पहले भी, तो आप उससे लाइनर लगवा दो। और सिंगल कोट नहीं, दो तीन बार कोट इसका लाइनर का लगवाना है आपको। आपकी मर्ज़ी है, आपको विंग्स निकालनी है निकालो, नहीं निकालनी है नहीं निकालो, सब आपकी चॉइस है इसमें, कोई वो नहीं है। आजकल तो वैसे भी मेकअप क्या हो गया है, जो जिसको अच्छा लग जाता है वही मेकअप हो जाता है, और जो सूट कर जाता है वही मेकअप हो जाता है। अरे मुझे लग रहा है मुझे ये विंग सूट नहीं कर रही, मुझे वैसे विंग सूट नहीं करती, मैंने पता नहीं क्यों बना दी। चलो कोई नहीं, मैं इसको मिटाती हूँ। मैंने शादी में विंग नहीं बनाई थी तो आज पता नहीं क्यों बनाई मैंने।
जिसको सूट करती है वो अपने, देखो अपने फेस का सबसे ज़्यादा आपको पता है, किसी पार्लर वाले को नहीं पता, किसी तीसरे को नहीं पता, जितना आपको अपने फेस का पता है, <laughs> है ना। मैं तो यही समझती हूँ, क्योंकि मैंने आज तक जितनी बार भी पार्लर में मेकअप करवाया, वैसे बचपन में ही कराया, ज़्यादा बड़े होकर तो कराया नहीं इतना, टेंथ इलेवेंथ में कराया था लास्ट टाइम, नमूना ही बनाया था मेरे को भाई, क्या ही बोलूँ मैं। तो मैंने सोच लिया किसी के हाथ से नमूना बनने से अच्छा अपने हाथ से बन जाओ, उतना गम भी नहीं होगा, है ना। अब ये देखो, ये एक्चुअली मेरी शादी के टाइम का एक साल हो गया इसको, मैग्नेटिक लैशेस को एक साल पुराना, ये आप समझ लो कि लाइनर है, तो ये ऑलमोस्ट सूख भी गया है, अब निकल ही नहीं रहा इसमें से कुछ भी, बहुत कम है लेकिन है, फिर भी है। तो उस हिसाब से रिव्यूज़ भी देख लो आप इसके, मैं रिव्यूज़ भी दे रही हूँ आपको। साल हो गया है लेकिन अभी तक ये मतलब चल रहा है फिर भी। अब मैं इसको पहले विंग को मिटाऊंगी, क्योंकि ये मेरे को ना, ये वाली विंग मेरे को पसंद आ रही है, ये वाली मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आ रही है। ऐसा आपसे होता होगा, एक लाइनर ठीक लगता है, एक लाइनर ठीक नहीं, देखो मेरे से भी ऐसे होता है। तो पेशेंसली हमने काम करना है। और मैं आपको बताती हूँ अगर ऐसे विंग ख़राब भी हो जाए तो हमें कैसे ठीक करनी है। सबसे पहले उसको सूखने देना है, सूख जाएगी ऐसे आपने कॉटन पैड ले लेना है और आपको ले लेना है गार्नियर मिसेलर वाटर, ठीक है, ले लिया। फिर हमने इसको यहाँ से मिटा देना है, हाँ हाँ जी, क्योंकि हमें पसंद नहीं आ रही, हमने ये मिटा दी। देख रहे हो आपका मेकअप भी नहीं ख़राब हुआ। बस शर्त इतनी है कि आपने पहले इसको विंग को सूखने देना है, उसके बाद, ठीक है, उसके बाद कोई भी करतूत करनी है उसके बाद। अब जो यहाँ पे इस एरिया में आपका कंसीलर फाउंडेशन जो मिट गई होगी उसको रीअप्लाई कर लें, ठीक है। कहाँ गई, कित्थे गई? यही होता है ना जब कोई चीज़ आप ढूंढते हो आपको मिलती नहीं है, तो ज़्यादा मिटा नहीं है तो इसलिए एक डॉट ही लगाएंगे, हल्का सा, मैंने हल्के हल्के तीन लगा लिए, ठीक है। अब ऐसे ही फिर फिंगर से आपने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। तो हमने कर लिया ब्लेंड, हो गया ब्लेंड अच्छे से, ठीक है। तो अब हमने फिर से इसको यहाँ से अब दूसरे वाले को देखते हुए शेप बनानी है इसकी, और मुझे जो शेप शूट करती है, शूट शूट एट साइड है, मुझे जो शेप सूट करती है मैं ते वही बनावांगी, ठीक है। यहाँ से भी कम लगा था, इसको भी ठीक कर दिया प्रॉपर।
ठीक है। हाँ। अभी आप बोलोगे इतना टाइम हमारे पास है, जिस दिन हमारी शादी होगी ना, हमारे पास इतना टाइम नहीं होगा, हम बहुत बिजी होंगे उस दिन। तो उसका बेस्ट उपाय, अपने घर पे तैयार नहीं होना है आपको, आप होटल कर लें तैयार होने के लिए, ठीक है। आप अपनी किसी दोस्त के घर चले जाएं तैयार होने के लिए, जहाँ पे आपके रिश्तेदारों को खबर ना हो, कोई आ ना पाए जहाँ पे, क्योंकि कलीरे डलवाने के लिए आ जाते हैं ना लोग। अपने घर पे तैयार तो बिल्कुल नहीं होना, क्योंकि आपको जनानियों ने परेशान कर देना है। कुड़ी कलीरा पोआई लै, कलीरा पोआई लै। भाई, थुआढ़ा कलीरा ते में फिर बी पांदी रौह्गी। में जेह्ड़ा अज्ज मेरे फोटो आने जेह्ड़े, ओह् खराब होई जाने, में त्यार निं अच्छे तरीके कन्नै होई दी होगी, ते फिर केह् होग मेरा, हैं? अच्छा, उसके बाद आपको क्या करना है, मस्कारा लेना है। मस्कारा लेके आपको अपनी लैशेस को, अपनी नेचुरल लैशेस को आपको मस्कारा लगाना है। ये मैं अभी अपर लैशेस को लगा रही हूँ, आपने लोअर को भी लगाना है। देखो लोअर को भी, ये भी अपनियाँ ही हैं, ये कुसै दियाँ नहीं हैन। आप ब्राइड हो, आपकी ऊपर वाली, नीचे वाली, दोनों लैशें ऐसे लशो लश होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए? लोगों ने नहीं देखना, लोगों ने तो देखना ही है। फोटोग्राफर ऐसे क्लोज पोज, दूर के पोज, सारे पोज करता है ना, तो उसके लिए आपकी लैशेस ऊपर वाली भी, नीचे वाली भी, दोनों अच्छे से फिल होनी चाहिए, ठीक है। पता है, लैशेस लगाने से वैसे एकदम से आपकी लुक जो है बड़ी अच्छी सी हो जाती है। मुझे ना अपनी शादी के दिन वाली फीलिंग आ रही है, जब मैं तैयार हो रही थी, खुद से तैयार हुई हूँ मैं अपनी शादी में। और मैं आपको बताती हूँ खुद से तैयार होने के कितने फ़ायदे हैं। खुद से तैयार होने के ये फ़ायदे हैं, अगर मैं पार्लर में तैयार होती तो मैं जाती, वहाँ बैठती, ठीक है, वेट करती, वो मेरे को तैयार करने आएंगे तो मैं तैयार होंगी। अब मैं बताती हूँ मैंने क्या किया। मैं जब घर से गई ना, होटल में जाके मैं एक घंटा सो गई, तो मेरे को कितनी रेस्ट मिली। हमारे में सुबह हवन हुआ होता है, उसके बाद सांत का हवन हुआ होता है। कितना हेक्टिक हमारी सांत होती है डोगरों की, ये हमें ही पता है। उसके बाद लड़की सीधे पार्लर चली जाती है तैयार होने, वहाँ जाके भी मतलब, तो खुद से तैयार हो रहे हो, खुद से तैयार नहीं भी हो रहे हो, पार्लर में तैयार होके ना होके आप किसी फ्रीलांसर को अपने खुद तैयार होने के लिए किसी होटल में बुला लें, जाके 1 घंटा सो जाएं। फिर मेरी शादी वाली वीडियो देखना, उसमें मैंने 1 घंटा सोई हूँ, आराम किया है, फिर चाय पी है, फिर चाय पीते पीते मेकअप किया मज़े मज़े में। फिर हमने बीच में पिज़्ज़ा भी ऑर्डर किया था, पिज़्ज़ा भी खाया था। मैं थी, सोनाली थी, सोनाली की फ्रेंड थी रेनू, हम लोगों ने अच्छे खासे वहाँ पे मज़े करे। और अब आई जी बारी काजल की। तो काजल आपकी चॉइस है। मैंने अपनी शादी में ना काजल लगाया नहीं था क्योंकि मेरे को सूट नहीं करता है। अब मैंने लगाया कितना था, बस इतना सा, बस जी। ये लाइनर <laughs> करी, काजल लगाया था मैंने इतना सा, और इधर भी बस मैंने इतना सा लगाया था।
अब जिसको जैसा सूट करता है अपने अकॉर्डिंग करें, किसी को ना देखें। मेरे को ज़्यादा काजल सूट ही नहीं करता है, तो मैंने बस इतना सा लगाया हुआ था। एक चीज़ हमेशा याद रखना, ज़्यादा जो पोतते हैं ना ब्राइड्स को, इतना इतना पोत देते हैं, उतना पोतना नहीं चाहिए, वो अच्छा नहीं लगता। अच्छा, ब्रश अब मुझे लगाना पड़ेगा ब्लश के लिए, <laughs> तो मैं ब्लश, ब्लश के लिए ब्रश लाती हूँ। आपने एक चीज़ नोटिस की कि मैंने अभी तक एक बार भी लूज़ पाउडर नहीं लगाया। अभी लूज़ पाउडर लगा के दिखाती हूँ मैं आपको। मेरे पास यही लूज़ पाउडर था उस टाइम पे भी। लूज़ पाउडर नहीं, यही कम्पैक्ट पाउडर लगाओ। मैं खुला की नहीं तू, खुल ही नहीं रहा। <laughs> कहाँ से खुल जाएगा, उल्टा खोल रही हूँ उसको, तोड़ दिया उल्टा। चलो ये इसको भी आपने क्या करना है, ब्रश से लेना है ऐसे, ठीक है। इस लाइन को छोड़ के आपने इधर लगाना है, ठीक है। फिर आपने ऐसे करके ऐसे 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 ऊपर को, फिर यहाँ से ऐसे ऐसे, फिर यहाँ से ऐसे, ठीक है। ठीक जी, ठीक हो गया। अब हमने क्या करना है, लेना है ब्लश। ये मेरे पास शुगर का ब्लश है, शादी के टाइम पे भी यही था, अभी भी यही है, और मैंने ख़रीदा नहीं क्योंकि मैं ज़्यादा मेकअप करती नहीं होती, नहीं करती मैं ज़्यादा मेकअप, बहुत कम। तो हमने ऐसे लेके उठाना है ऊपर को, यहाँ से ऐसे ऐसे ऐसे। तो ना ये एक उठी हुई चीक्स आती हैं आपकी, तो बड़ी प्यारी लगती हैं। ब्राइड पे खासकर बहुत ज़्यादा ऐसे प्लम्पी प्लम्पी सुंदर सी बड़ी अच्छी लुक आती है। ये भी ऐसे ही करना है। बोला ज़्यादा हो गया, आपको लग रहा होगा ना ज़्यादा हो गया, टेंशन नहीं लेनी, नाक पे भी कर देना है। बहुत हो गया ना, कोई याद नहीं, अभी और लगाना है, होने दो बहुत, कोई बात नहीं। हम ब्राइड हैं भाई, हम नहीं, हम नहीं दिखेंगे सुंदर तो हमारी सहेलियाँ दिखेंगी, हैं। फिर हमने यही वाला ब्रश, खाली ब्रश को ऐसे ऐसे पूरे मुंह पे फेर देना है, ठीक है। अब हमने क्या करना है, अपने प्यारे प्यारे साफ हाथों से इसको एक बार ऐसे कर देना है, बस बस एक बार ऐसे, ठीक है जी, हो गया। एकदम से हल्का पड़ गया ना, बहुत हल्का पड़ गया। अब मेरे पास है हाइलाइटर, जो लिक्विड लाइटर था, हाइलाइटर था ये शुगर का, बहुत कम था, ये देखो कितना कम बच गया, पर ये लगता भी बहुत कम है। तो ऐसे थोड़ा सा हाइलाइटर लिया ऐसे आपने, फिर आपने लगा दिया जी नाक पे, यहाँ पे। अभी देखना लुक देखना मेरी एकदम से चेंज हो जाएगी। यहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है। फिर हमने लगाना इसको यहाँ पे, फिर हम लगाएंगे इसको इधर, इधर और इधर, ठीक जी। फिर हम इसको थोड़ा सा लगाएंगे इधर एंड इस साइड भी, ठीक है। इधर बिंदी वाली जगह पे, चीक बोन पे थोड़ा और ज़्यादा सा, क्योंकि आप ब्राइड हो, हाइलाइटर तो अच्छा होना ही चाहिए। दूसरा आपका ब्लश बहुत अच्छा होना चाहिए। दांत जो मैं निकाल रही हूँ ना, ब्लश थोड़ा सा मेरा फेड हो गया है, इसको थोड़ा सा मैं डार्क करूँगी, थोड़ा सा डार्क करूँगी, क्योंकि वैसे भी हाइलाइटर लगाने के बाद आपका ब्लश थोड़ा सा फेड कर जाता है, तो उसको थोड़ा सा आपने एक बार, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा कर देना है। ठीक हो गया। ऐसे यहाँ से ना इस तरह से आपकी चीक आनी चाहिए, इस तरह से। पास आके देख लो, तो आप पास आके देख लो थोड़ा सा, ठीक है। लिपस्टिक लगा लेती हूँ, कपड़े चेंज करती हूँ, लैशेज़ लगाती हूँ। लैशेज़ तो आपके सामने लगानी है ना, क्योंकि नहीं, लैशेज़ पहले कपड़े पहन लेती हूँ फिर लगाती हूँ, तो पहले मैं कपड़े लगा के आती हूँ। सो ये देखो गाइस, हम्म, अभी मैं लिपस्टिक लगा लेती हूँ और लैशेज़ लगाती हूँ। सबसे पहले मैं लगाऊंगी लैशेज़। ऐसे हमने लैश निकाल देनी है। ये मैग्नेटिक लैशेज़ है गाइस, आपको आपकी सोच से भी ज़्यादा जल्दी लग जानी है, ठीक है। मतलब आप सोचते रह जाओगे और ये लग भी जानी है, इतनी ख़तरनाक लैशेज़ होती हैं ये।
एक लैश लगा दी, हम दूसरी भी लगा लेते हैं, ठीक है ना। दूसरी भी अपनी आँखें। ठीक है, लैशेस भी लग गई। अब हम लगाएंगे लिपस्टिक, लिपस्टिक लगानी है हमने अब लिपस्टिक, ठीक है। लिपस्टिक जो हम लगाएंगे, पर लिपस्टिक मिले तो सही, पहले नूड कलर लगाएं पहले, है ना, नूड लगाते हैं, फिर हम अगर नहीं सूट करेगा तो फिर हम पिंक कर लेंगे उसको कन्वर्ट। पहले हम नूड लगाएंगे, नूड लगाएंगे। मेरी शादी के टाइम पे नूड का बड़ा ट्रेंड था गाइस, लेकिन मैंने फिर भी ना इतनी नूड नहीं लगाई थी। तो मैं कैसी लग रही हूँ गाइस? अच्छा, मैं बिंदी लगा के आती हूँ। और मैंने जुड़ा पता किस तरह से किया था, आपकी चॉइस है, आप हेयर स्टाइल पार्लर वालों से बनवा सकती हो, क्योंकि अगर आप खुद तैयार हो रहे हो अपना हेयर स्टाइल बनाना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन ये स्लीक बन तो कोई भी बना सकता है, ठीक है। अगर इसको हेयर स्टाइल भी नहीं बनाना पार्लर से, मैंने नहीं बनवाया था क्योंकि यहाँ पे स्लीक बन का बहुत ट्रेंड था, तो मैंने ऐसे जुड़ा बीच से चीर निकाल के इस तरह से मैंने जूड़ा कर लिया था। और इसके बाहर मैंने ना, मेरे पास फ्लावर्स थे, फ्लावर वाला बन था, वो लगा दिया था। बहुत सिंपली मैं बहुत जल्दी अपनी शादी पे तैयार हो गई थी। वो वाला लहंगा मेरे पास नहीं है क्योंकि मैंने वो रेंट पे लिया था, अगर होता तो मैं आपको पहन के प्रॉपर दिखा देती। ये देखो, ऐसे बिंदी लगा के आती हूँ। ये जी मैंने इतने ही साइज़ की बिंदी अपनी शादी के टाइम पे भी लगाई थी। और अभी मैं कैसी लग रही हूँ? <laughs> अब इस इस मेकअप पे आप मुझे बताओ, आप कैसी भी अच्छी सी, सुंदर सी, ट्रेंडी, अच्छी वाली ज्वेलरी कैरी करोगे, आप क्यों नहीं अच्छे लगोगे? और ये आपने देखा मैंने कितने ईजिली किया है ये, बहुत easily within half an hour मैंने ये कर लिया है। थोड़ी फ़ोटो शोटो क्लिक करवाती हूँ। ये देखो, ये देखो, अभी तो मैंने ब्राइडल वाला कुछ भी नहीं पहना है, मतलब ना ज्वेलरी ना कुछ, तो वो इतना अच्छा लग रहा है। तो आप कोई भी अपनी शादी में अपना मेकअप खुद से कर सकते हो। हेयर स्टाइल किसी को पार्लर में बनवाना है तो आप बनवा लीजिए, बट आप मुझे बताओ मेकअप के लिए क्या ज़रूरत है यार? I don't think. और ऐसा नहीं है कि मैंने अपनी शादी में डायरेक्ट ही सबसे पहले जाके मेकअप कर लिया था ऐसे ही अचानक से। उससे पहले मैंने कोई चार पांच बार घर पे मेकअप ट्राई करा है अपने फेस पे, अपनी बहन को करा है। बहन बहन को करने से बेटर है कि आप खुद पे करो, क्योंकि उस दिन आपको अपने ऊपर करना है, आपको अपने ऊपर प्रैक्टिस होनी चाहिए। ठीक है? है कोई मेरे से स्मार्ट? कर सकते हैं कोई मेरा मुकाबला? नहीं, तुम खुद देखो, तुम खुद देखो ना, तुम खुद देखो, है कोई मेरे से स्मार्ट? बताओ मुझे। <laughs> तो बस फिर आप चाहो तो इस नूड कलर को डार्क पिंक भी कर सकते हो, it's all up to you. देखो आप जब शादी हो रही होती है आपके नेल्स भी इस तरह के नहीं होते, आपके नेल्स भी बहुत सुंदर हुए होते हैं, आपके नेल्स आर्ट हुए होते हैं, नेल्स पे नेल्स लंबे होते हैं, इतने छोटे छोटे नहीं होते। आपकी मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिससे आप दुल्हन लगते हो। सिर्फ मेकअप डिसाइड नहीं करता कि आप दुल्हन हो। आपकी हाथ, आपके हाथों में मेहंदी, आपने चूड़े लगाए होते हैं, आपने ज्वेलरी लगाई होती है इतनी ज़्यादा, वो चीज़ें उन पे फोकस करो, उन पे ध्यान दो कि आपकी ज्वेलरी अच्छी होनी चाहिए, आपकी, आपका लहंगा अच्छा होना चाहिए, आपके क्लियरे अच्छे होने चाहिए, आपकी वो सब चीज़ें अच्छी होनी चाहिए। और मेकअप आप किसी भी पार्लर से करवा सकते हो, ऐसा कोई नहीं है कि हमें बहुत हाई फाई पार्लर में ही मेकअप कराना है। ठीक है गाइस? सो गाइस मैं खलारा समेटती हूँ और थोड़ा सा उधर भी पड़ा हुआ है, थोड़ा सा इधर पड़ा हुआ है, और मैं भी ऐसी बनी हुई हूँ और ये मेकअप भी मिटाऊंगी। और प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को क्लिक कर <laughs> बेल आइकन को क्लिक कर देना, क्लिक नहीं होगा तो क्लिक ही कर देना, और ताकि जब भी मैं कोई ऐसी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको शो हो जाए। Thank you so much guys for watching, love you all.